आप शंस्कुरुत ना चोथा अगध्य नाट्य पाठ नो अभियास करवा जाई रहिया तो आप आटनी स्वर्वात मां हुनिकुंज रावाल आप सर्वेविध्यासे मित्रोंनू वेलकम साडाना ओडियो विज्यू लेक्चेर मां हर्दिक स्वावित करूँ छू जे खासकरी ने धोरण 10 ना कोर्स नी अंदर जे त्रोण नाटको छे एमाथी एक नाटक आपड़ा कोर्स मा निकड़ी गई उच्छे एक क्लिया कंटेन निकड़ी गई आशी नी चर्चा आपड़े आव ता लक्षर मां कदी देशूं पन जे नाटक मोस्ट आयम्पी कई शकाए त्रोण नाटको माथी एमाथी वेरी वेरी मोस्ट आयम्पी नाटको ओए तो ए गध्यक्रम चार एटले के जनार्दन स्य स्रिकृष्ण नो पस्ची मह एटले अंतिम शंदेश अह एटले शंदेश भगवान स्रिकृष्ण नो अंतिम शंदेश ए जे चोथू नाट्य गद्यों छे एनो आजे आपड़े संपून तह अभ्यास करवाना चीए और आ एतला माटे मोस्ट आयम्पी छे कि आ नाट्य ग स्रिकृष्ण नो पस्ची मह एटले अंतिम शंदेश अह एटला माटे के आपड़नी स्टोरी प्रमाणे भगवान कृष्ण ना आ नमों एटला माटे उल्लक थायो छे कि जनार्दन अह ए शब्दन अर्थ थाई शे दुष्टों नास करना रहा तो भगवान कृष्ण पहरतना युदने लईने एक विशेश प्रकारना दूतनी रचना करी छे तो ए दूत ज्यारे दूत द्वारा एक कारियर नहीं थाई त्यारे भगवान कृष्ण छे अर्जुन ना सार्थी बनी अने धनार्दन नह दूस्टों नास करना रहा बनी रहे शे इतला माटे भग कवी भास ना तेर नाटको सहित्यने दृस्टी रूपक नाटको मा प्रख्यात मान वा मावीहासे ओं साहितिक अयत्यासिक दृस्टी माहिती मलेशे प्रमाले कि Pokemon six अगुनिस्मा त्रिविंदम नामना मठ माथी आचारिय तीग्रपती सास्त्री ने एक साथे तेर नाटकों मलिया विया आता एमा सप्नवासों दत्तम ए अगाव कवी जहिदेवे जनाविया पर्माने महा कवी भासनूद छे एवो प्रतिपादित थे गयो हतु तो ए सप्नवासों दत्तम नाटक नाधारे ए नाटक नी शैली और लखाण नी पध्धती ने आधारे आचारियो तीग्रपती सास्त्री ए एवी जाहिरात करी कि आ त्रिविंदम नामना मठ माथी मलेला अन्या नाटकों पॉपन महा कवी भासना छे महा कवी भासना जन्म ने कवनने लईने संस्कुरुत साहितियमा खुब मत बेदो जड़वाये लाएशे के एमना जन्म क्यारे थायो एमनी जीवन पधती के वी अती एनने लईने कोई योग्य माहिती मलती नथी तो एद प्रस्ण एमना नाटकों ने लईने पॉपन उबधायो ज़े पॉपन आचारिय टीगन पती सास्त्री एमना जी तेर नाटकों हता एने भासनाटकं चक्रम एवू नाम आपी जिदू पॉपन ये समय एक समस्या पन उदभवी भास समस्या जे मां अमुक विद्वानों एवू कहता आता के आ तेर नाटकों महा कवी भासनाज छे तो अमुक विद्वानों एवू कहता आता के आ तेर नाटकों महा कवी भासना नथी पॉन आपणी जे कुरुती छे ए जनार्दनस्य पश्षिम संदेश ए महाकवी भासना 13 नाटको मां आधारित जे महाभारत आधारित नाटको छे एमानू एक नाटक छे दूत गटोज गज़ाओ एटले के आधारित गटोज गटोज नाटक छे जे रूपक एकांकी प्रकाल नाटक छे एमानी आपणी कुरुती लेवामा आवी छे अवे दूत गटोज नी कथा एवा प्रकार नी छे के महाभारत नू युद्ध सरू थे गई उछे और ए युद्ध आगण चालवा जही र और जुन ना अन्सुभदरा ना दिक्रा एवा अभिमन्युने कुट कपठ्थी मारी नाख्वामा आवे बमे छे त्यारे त्यारेज मारी प्रतिग्या पुलन थे आवी एक प्रतिग्या ले शे ये समय भगवान कृष्ण ने वो विचार आवे शे के जहिद ते आज पांडवों सोकातूर दुखी थया थे आ परिस्तिती ने त्यान मालाखी ने जो धूत्राष्ट ने समझावाम आवे के आज अटकावी देवा माटे प्रत्न करी शकाई ये वो एक प्रस्थाव एक विचार भगवान कृष्ण ना मगज मावे शे अन एटला माटे भगवान कृष्ण छे एक भीम और हिडिम बाना दिकरा एवा गटोज गच ने दूत बनावी ने धूत्राष्ट नी शभामा मुकले अन त्या तूत्राष्ट ने आ एक प्रस्था मुकवाने रजुवाज करे छे कि आजे अर्जुन नी आदुखी अवस्ता छे आने आ चालियो तो आवता वक्ते तमारा सोधिकराव मडशे अन तमारी आवस्ता थसे माटे तमारा संधिने पाछू वाली लियो अन आ यूद खरेखर जो यह मित्रो तो महा भारत जे वेद्व्यास रचित महा भारत अचैं एनी अंदर आ प्रसंग आवतो न थी आ प्रसंग ए मातर न मातर महाकवी भास नी एक काल्पणिक रचिना से पर्ण आकाल्पणिक प्रचनानी विशेस्ता आई शेमित्रों के आप आठेई आ नाटक नी अंदर आपणी जोई शक्किये छी है के गटोजगत छे एक मनुश्य एक भीम और राक्षसी हिडिमबा नो राक्षसी कुत्र छे तेम छता एक गटोजगत नी वानी मां एक युद्यशत्र मां थी लोकोनी शाथेना सोवादो मां एक राक्षस जातीनो व्यक्ती मानविय भाव रजु करेशे मानविय रजुवात करेशे जैरे दुरियोदन जेवो एक मनुश्य जनमेलो मनुश्य जातीनो व्यक्ती राक्षसी विहवार करेशे एनू एक मानसपटल उपर महकवी भासे लो प्रहत्न केरो शे एक राक्षशी व्यक्ती छे जी मानवीय व्यहवार करें छे अनु एक सुनदर व्रणन छे ए आकुरती ने अंदर जवाल आ गटोत गच्नुन नाम साहँआते गटोत गच पालेलु छे तो इना माते पड़ महाभारत्मा वुलेक छे दूतराष्ट नी सभामा आवे दूतराष्ट ने अभिवादन करेशे ए पछी दूतराष्ट ने अभिवादन करीया पछी ए बगवान कृष्ट्यना संधिय साविषे चर्त्तराष्ट प्रतिगना प्रमाने तमारा दिकराओ तमारा स्नेही उमर से तो आवा दुखने आगल नवधारू होई तो हजी एक रस्तो छे के सेन्य जे तमारू कुर्क्षेत्र मा वबू छे एस शेंजने पाछू वाली लो औने आ युद विराम ना प्रस्तावने आ समाधान ना प्रस्तावने स्विकारी औन आया युद विराम करिया आपो पर दुटरास्ट कसु बोली सकतो नथी कारण के दुटरास्ट छे दुरियो धन्ना मोहमा अंध थे गयो छे जन्मती तो अंध छे पर दुरियो धन्ना मोहमा मोहांध थे गयो छे वड़ी शकुनी आ युदने वधार महत्वा अपना रो व्यक्ती छे एले दुरियोधने शकुनी वच्चे अने गटोडगत वच्चे ये समाध उठाई छे ए समाध मां एक मानविय एक राक्षसी व्यक्ती नो मानविय भावर रजू थया छे जारे एक मानवी व्यक्ती ना राक्षसी भावर रजु थेयाँ छे कोई ज कारणे दुरियोधन ने शकूनी वगेरे आ युद्ना प्रस्तावने अटकावानी जग्याए युद्ने आगरवधारन प्रहत्न करे छे अन्त समये दुत गटोज गत बनेलो गटोज भगवान कृष्णा नो अंतिम संधेश यम दन बनीने पांच पांडवो युद्मा उतर छे और तमार बधानो नाशकरी नाग छे आ या श्टोरी नी पुर्णा होती थाई छे पन आ श्टोरी मां मुख्य बोध इ रहेलो छे कि जहारे व्यक्तिना जिवनमा दुखनी घडी आवे त्यारे व्यक्तिये अभिमान न करूँ जोईए समाधानना प्रस्तावने शिकारी लेवो जोईए जितिकरीने कुल नो विनास न थाई आया समाधानना प्रस्तावने दुरियोधन नसी स्विकारतो और दुरियोधननी आ मुर्खता ने कारणे दुरियोधनना खोटा अभिमानने कारणे आखा कुल नो विनास थाई जाई छे तो आम दुरियोधन आखा कुल ना विनास नो कारण बनी जाई छे ए वात ने पन आ पाथनी अंदर सम्जावमा आवी छे अंनाटकनी अंदर सम्जावमा आवी छे तो हवे आपडरे आ नाटकनो अउस्वेवस्तितर प्रविश्य तो भरत्मुली ना नाट्टे विधान प्रमाने जे वस्तू काउंसमा आपी होई इन्ने रंग सूचक केवा मावेश्य आपी होई जे और नाक भजवी रहिया छे यहां नाट्क भजवनाराने नात क भजव Itu ग्तरास्त निसमा मायवेश्य प्रवेशी ने अरे अयम आ अत्रभवान धुतरास्ट है अत्रभवान भवान इतले श्रीमान इवो संस्कृत नुट सर्व नाम नुट रूप छे पन साहितली द्रश्टिये लोकिक विधान प्रमाने जहरे भवान शब्द नी आगल अत्र एवो शब्द प्रियोग करवाम आवे छे त्यारे येने आदर वाचक मानवाम आवे छे अत्रभवान एटले आश्रीमान तो जे व्यक्ति हाजर होई अने येनी विश्यावले चर्चा करवानी होई तो त्यां अत्रशब्द लागे छे एटले अत्रभवान आश्रीमान एवो थाई पन ज्यारे ये व्यक्ति उपस् चारचा करवानी होई क्यारे तत्र भावान ते पुझ्य स्रीमान एवो और भासंतर अर्थ थाई शे तो कि आर्झा अत्रभावान आर्बा आ तर वाचक ऩक्त्र सब्द लागता इनो अर्थ एवो थे यौ कि पुझ्य स्रीमान दुतरास्ट हो एटले दुतरास्ट अनारिय सतस्य उत्पा धईता अनारिय सतस्य अनारिय अटले ओसंसकारी आरिय एसंसकारी व्यक्ति माले वपरातू एक संबोधन छे जारे अनारिय एसंसकारी व्यक्ति माले वपरातू संबोधन छे अनारिय ओसंसकारी सत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत् गटोर्गत माटे सों थाई एना पितामह थाई छे एना प्रदादा थाई इतला माटे पितामह ये दादा जी अभीवाद ये गटोर्गत अभीवादन करू छूँ परसी टपका टपका आए पास एकले खरेकर आया ये शब्द बचाएगो छे एक राक्षसी व्यहवारिक प् मानवियो सिच्टाचार आवार तो नथी मानवियो घरते सिच्टाचार उन्ती यह उर्ती करता हों राक्षसे व्यादै नाथी काम openness जंगल माह जंगल्अली ये मोह जी पितो उत्य अभान ना थी ए ले बगवान कृश्ण भटण गच न ने बोल्वास कि दू तू महान भी ए सिस्टाचार माटे नो व्यहवार सिखड़े वो तो इ भुली जाई छे एटले ए भुली जतो होई एम तियां थी इत्य उक्ते है एम अर्धु बोली ने आटलो बोलो पसे एने पोता ने फिल थी उके पोते का एक बलवामा भूल करे छे एटले तियां आई अटकी गयो इती उक्ते है एम अर्धु बोली ने न न न न अयम अक्रम अहां अयम इतले आ अक्रम इतले योग्यक्रम न थी प्रवर एने कई रिते बलवानों तू कि पेला इना वडिलो लेके योदिश्टीर वगेरे ना संदर बेने अभिवादन करवानू पछी पोटे अभिवादन करें लेके पगे लागे यह एवू करवानों होतों यह पोटेत बली गयो हूं तमारू पुजन करूछू तमने पगे लागूछू परो ओला कोलना नाम बिलता बली गयो तो आया आ स्लोक आजे कंटेन्ट छे आजे स्लोक छे इमां आपन एवू जवा म आतुछ से वेहवार कर से आपन ना नाटक ने बता वकी थो डीदकों होतों युदिस्टीर आदयच युदिस्टीर वगेरे मे गुरु वह मारा गुरु जनो भवन्तम आपने अभिवाद यंती प्रणाम करे छे प्रवेशी ने अरे आ पुझ्य स्रीमान दुतराष्ट छे एक सो अनार्य पुत्रों ने जन्म आपनार पासे जईने हे दादा जी हुँ गटोर गज वंदन करू छूँ एम अर्दू कहता ना ना आक्रम भंग छे आयोग्य क्रम नथी युदिष्टी वगेरे मारा गुरुजनू आपने प्रणाम करे छे पश्चात अह पछी अहं घटोत गच अह हुँ घटोत गच अभीवाद ये प्रणाम करू छूँ परवर के पेला युदिष्टीर वगेरे मारा वडिलो ए पछी मारा गुरुजनू ए आपने प्रणाम कहड़ाविया छे अन हवे अन्ते हुँ घटोत गच ये आपनी समक्स उपस्तित थयो छूँ ए आपने प्रणाम करू छूँ एना पछी नो जे डाइलोग छे कोनो आवे छे दुतरास्ट हाँ एही एही पुत्र हाँ एही ए अविये छे देनो अर्थ थाई आव आव पुत्र अट ले दिकरा तो जैरे आनो डाइलोग पूरो थियो घटोत गच नो के भ मैं हूँ तमने प्रणाम करूँ छो त्यारे दुतरास्ट यें कहे छे के एही एही पुत्रह आ आव दिकरा तुम्हा आयां बिराजमान था गतोत गच है अहो अरे अत्रभवान खलू कल्यान है अरे अत्रभवान आप स्रीमान तो खलू एटले खरे खर कल्यान है एटले कल्यान कारक छो तो आई या वाक्या रचना आडियोडी छे पेलो शब्द छे अहो एतले अरे बीजो शब्द छे अत्रभवान आप स्रीमान त्रीजो खलू एतले खरेखर और चोथो शब्द छे कल्यान हो एतले कल्यान कारक छो ओहो अत्रभवान खलू कल्यान अरे आप स्रीमान तो खरेखर कल्यान कारक छो करनके मिठा मिठा सब्दों मां एनों स्वागत करे छे इतले आया पन एक जूओ एक राक्षस छे छता ए मानुवियो ना एवा विविद्र प्रकार ना एक नाट की ये भावने समदी गयो छे इत शुकाम कल्यान कारक छो अब दीज प्रवूतियों नों जन्म कोने आईपो छे दुतराष्ट ना पुत्र मोहे इतले न कटाक्स मां शब्द प्रयोग ठयो छे कल्यानम प्रसूति मह कल्यान कारी प्रवूति ना जन्म दाता छो कल्यान आम एटले कल्यान कारी प्रवूतियों ना प्रसूति में जन्म आपो कल्यान कारी प्रवूति ना जन्म दाता छो आयां पन कटोर गत छे एक कटाक्स वाक्य बोले छे के आपेज एम कहता के एछे के आपेज आब दी कल्यान कारिक प्रवूती नो जिन्मा एपो छे आजे युद्धनी परिस्थिती मां उभासे बदाई एनू कारण पन क्यांक ने क्यांक दुतराष्ट नो पुत्र मोह छे एटला आमाटे तमेजा बदू करना राज हो एवू आटकत्री रते गटोर गट छे ए तुतराष्ट न गयतो हो एवू जोवा मले छे पिता मह, आजा आडा अवढ़ा शब्द छे, संधि थुडी पर से माँ पिता मह बद्ता आह पिता मह एटले दादा जी आह एटले कहे अठक वा कहिए तो पेलो शब्द छे पितामह, विजो भगवानह, त्रीजो चक्रायुदह, आने चोठो आई आपड़े संदिशुरी पाई लिए आह तो भासंतर से पितामह, भगवान, एटले के भगवान, चक्रायुदह, एटले चक्रधारी स्रीकृष्णये आह एटले कहियू छे के पितामह, हे दादाजी, भगवान, चक्रायुद्ध कृष्णये, आह एटले कहियू छे के वित्रो आ चक्रायुद्ध शब्द से एने टिक्र नक जो, अने मा लखी नाखो बहू वरिही समास, कानके एनो विग्रह करिये, ए शब्दनों विग्रह करिये तो सुन थाए चक्रायुद्ध जे चक्रने धारण करे छे, तो कोण चक्रने धारण करे छे? तो के भगवान कृष्णये, भगवान विष्णू तो आईयां चक्रायुदी सब्द छे एक दिते बहुवृही समाश बने छे माटेने टिक करनाग जो चक्रायुदह बहुवृही समाश छे एना बची तुत्रास्त बोले छे आशनात उत्थाय आशनात यहां तो प्रत्ति लागडियो छे पंचमी विबक्ती अपादान विबक्ती नो जिनू भासंतर थो छे आशन माथी एक पदार्थ माथी विजो पदार्थ ज्यारे अलग सतो होई त्यारे एने अपादान विबक्ती केवा मावे छे तुआ यह अपादान विबक्ती नो प्रयोग थायो छे तो आशनात आशन माथी उत्थाय एटले उभा थाईने तो दुतरास्त्तनों जे पात्त्र वजवतो होई यह आशन माथी उभा थाईने तो दुतरास्तनों जे पात्त्र वजवतो होई यह वो अभिनाई करे हे तो दुतरास्तना सब्द मा आवे छे भगवान चक्रायुदह भगवान चक्रधारी श्रिकृष्णे किम आगना पयती किम एटले सुँ आगना पयती एटले आगना करी छे हुबा थाईने कृष्णने मान आपतो होई यह दुतरास्त वभो थाई छे और हाथ जोडी ने के छे भगवान चक्रायुदह चक्रधारी श्रिकृष्णे सुँ आगना करी छे ते मने जणावो गटोद गचह न न न न न नही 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 आशन स्थेन एव भवता श्रोट व्यो हो आशन स्थेन एटले आशन पर बेठेला एव अटले ज़ एव शब्द ए अव्याई छे आशन स्थेन आशन पर बेठेला एव अटले ज़ आशन पर बेठेला ज़ भवता श्रोट व्यो हो पहवता अटले आप स्रीमान स्रोतवियो अटले साम्भळो परवर आशन पर बेठे लाज आप स्रीमान साम्भळो एवू के छे तो आया स्रोतवियो शब्द छे मित्रो एमा तव्य प्रत्य लागियो छे तो विद्यत कृदंत नो प्रयोग थायो एवू कई शकाए श्रोतवयो सांभड़वू अथवा तो सांभड़वू परवर तुँआ ये तविय परत्येनो प्रयोग थायो छे विध्यस्त कुरुदंत नो आशन पर बेठेलाज आपे चनारदनस्य संदेश स्रोतवयो हो भगवान कृष्णन संदेश स्रोतवयो अटले सांभड़वो जोईए ब्रवर पिला उबो थतो तो अटले आने ना पाड़ी के नहीं नहीं आशन पर बेठेला रहीनेज आप स्रीमा ने भगवान स्रीकुष्णनों संदेशों सांभडवों जोईए एउँ एम कहीने पिला ने बेशाडवा माटे थे ने विननती करी एना पसी आवसे धुत्राष्ट हवे धुत्राष्ट नो डायलोग आवे छे यदा जेवी भगवान चक्क्रा युदह भगवान स्रीकुष्णनी आगना पयती जेवी आगना परव यदा आटले जेवी भगवान चक्क्रा युदह आगना पयती जेवी भगवान एम कही ने पोते उपाविशह बेशी जाई छे, परवा प्याम उपविशती गतोत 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 गत कावे छे, पिता मह गये दादाजी सुरीताम साम्बलो हावच्छ अरे बेटा अभीमन्यों हो अभीमन्यू हावच्छ अरे पुत्र अभीमन्यू अयां घतोत घत छे अभीमन्योंना मृत्यू थी अचानक आवु अवशान थायो छे अवसान थी केवी परिष्ठिती पांडवो ना जिवन मा आवि पड़े छे पांडवो अभीमन्योंना मृत्यू थी केवा दुखी थाया छे ये नुएक लागणी भहिरो चित्र छे ये आ अनुज नाना भाईना आवा मृत्यू थी अतियंत डुखी थयो छे एवो एक डुखी भाव पन आ डायलोग मा रजू करे छे इतला माटे आख सब्द प्रियोग आवा उद्गार वाचत थया छे अरे बेटा अभिमन्यू अरे बेटा अभिमन्यू कुरू कुल प्रदीपह अभिमन्यू उनी एक विशेष्ताव बतावी छे अभिमन्यू छे एक कुरू कुल प्रदीपह कुरू वन्स नो दीपक छे दिवो छे कानके पांडवो औने कवरवो एक अंदरे तो कोना वन्स जो छे महराज कुरू ना वन्स जो छे एना थी पुरूरवाना वन्स जो छे तो पुरु माँथी कुरु अने कुरु अने मा कवरव। तो महराज कुरु ना पावरवनसी चंद्रवनसी छे कवरव। तो एटला माटेन कुरु कुल परदीपह, कुरु कुल नो दिवो एवो शब्द प्रयोग करियो छे। कुरु कुल परदीपह, कुरु कुल नो दिपक हावत्सह अरे दिकरा, यदु कुल प्रवालह, यदु कुल नो अंकुर। तो यदु अनसी कुण छे? भगवान कृष्ण छे एदु अनसी यादव कुल माहता। तो रधुन ना लगन छे, ए भगवान कृष्ण नी बहें सुबद्रा साथे था या, तो सुबद्रा ये क्या वनसी नी छे? यदु वनसी, यादव कुल नी छे, एटले कुरु कुल नो ये दिवो छे, कुरु कुल नो ए दिपक्त छे, अन्ने यदु वनसी अनु अंकुर अन्कुर आधु आने के बीज छे, ए कुनो पुत्र चे, सुबद्रा नो पुत्र चे? सुबद्रा न गरभें जनमेलो पुत्र चै, एटले ये अनु पुत्र पक्सातिव थियू प्रगवान कृष्णा नुझे यादव कुण छे यदूवन्सी छे यदूवन्स येनूँ मोशार छे। अने यदूवन्सी ओनू ए अंकूर हतू, आम वे सक्तिसाली साम्राज्यो, सक्तिसाली जातियों आंस छे। जेवोते वो व्यक्ति नथी, एम केवाएनू अभिवादन छे। तव जन्दनीम मातुलम, तव जन्दनीम, तव अटले तारी। जन्दनीम एटले माताने, मातुलम, एटले मामाने, च, अने, ममा आपी, मने पण। तव जन्दनीम, तव जन्दनीम, तारी माताने, मातुलम, मामा, एटले भगवान, कृष्ण ने, च, अने, ममा आपी, ममा वत्ता, अपी, मने पण। ममा आपी, मने पण। परित्यज्यह, छोडी दईने, परबर फरिति जोए तो, यदू कूल प्रवालह, कुरू कूल प्रदीपह, कुरू वन्सना तेजस्वी दिपक, हावत्सह, अरे बेटा, यदू कूल प्रवालह, यदू कूरना अंकूर, तवजन्दनीम, तारी माताने, अलपविराम, मातूलम, इटले, माता समान, एवा, मामाने, च, अने, ममह, अपी, मने पण। परित्यज्यह, छोडी दईने, त्यागी दईने, पितामहं द्रस्टुम आसयाह, पितामहं, अवे एना पितामहं कौन थाए, तो के माहराज पांडू, कारके पांडू हयात नथी, परवर, तो पितामहं का मुसमा पांडू राजाने, द्रस्टुम, एटले, जोवानी, आसया, एटले, इच्छा थी, परवर, पितामहं द्रस्टुम, आसया,